हेलो गाइस वेलकम बैक मैं चैनल मैं गुनगुन और आप लोग देख रहे हैं गुनगुन ओल राउंडर फ्रेंट्स आज मैं आप लोग के लिए बहुत अच्छी हेस्टाइल लेके आई हूँ इसे आप लोग दुर्गा पूजा पे बनाईए दिवाली पे बनाईए या फि बहुत अच्छा है और बहुत इजी भी है तो चलिए बिना देरी की हम लोग इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंट्स सबसे पहले यहाँ पे हम लोग एयर टू इयर बालों को अलग कर लेते हैं यह देखिए तो फ्रेंट्स अब हम क्राउन एरिया को लेके पिछे पफ बनाएंगे तो बहुत इजी है आप लोग देखिए वोग वोग खिए की हम क्राउन स्वाँ तो तो आगे के बालों में हम लोग यहां पर ट्विस्ट करके हेस्टाइल बना रहे हैं बहुत एजी है ध्यान से देखिएगा कर गिस्टाइल आ गॉरणान और टेखिश together कनें पालों में है के उट करनाइल आ दो दॉड़ता है और फुर्द कल बनादार यहां ख़ुते हैं वहां है तो फ्रेंट्स आप हम लोग पीछे इसे देखिए पिंस फिक्स कर लिया है यह देख सकते हैं आप लोग और सेम यहाँ पे भी हम लोग ऐसे ही ट्विस्ट करके हिस्टल बना लेते हैं तो फ्रेंट्स अब यहाँ पर हम लोगों को लेकर एक पोनी टेल बनाना है और फिर उसके बाद हमें बन लगा के जूड़ा बनाना है तो यह देखिए इसे यहाँ पर मैं एक रबर से बांध ले रही हूं तो फ्रेंट्स जैसे कि आपको मैंने पिछली वाली वीडियो में दिखाया था यह डोनट्स बहुत इजी लिए आपको किसी भी शॉप पे मिल जाएगा तो यह देखिए और इसे अच्छे से मैं फिक्स कर दे रही हूं और फिर इसका मैं जूड़ा बनाऊंगी आप लोग ध्यान से देखिए आप लोग यह भी देख सकते हैं कि मेरे बाल कितने चोटे हैं और बड़े चोटे हैं और उससे हम लोग जूड़ा बना रहे हैं तो फ्रेंट्स जो हम लोग के बच गए है बाल उसे हम लोग अंदर डाल के चुपा देंगे तो फ्रेंज आब हम लोग की हेस्टाइल यहाँ पर बन चुकी है आब हम लोग इस पर घजरा लगाएंगे दुर्गा पूजा में घजरा लगाया जाता है तो आप लोग को यह घजरा बहुत अच्छा लगेगा आप लोग ज़रूर लगायेगा यह भी आपको किसी भी मार्केट पर इजीली मिल जाएगा इसे पिन से अच्छे से मैं फिक्स कर रही हूं अपने बालों में यह देखिए और देख सकते कितना अच्छा लग रहा है और बीच में यहाँ पर मैंने देखिए इरिंग बड़ी सी जो एरिंग होती है अपनी कोई भी मम्मी के लिए लिजेगा और उसे बीच में लगा दीजेगा तो देख सकते कितनी अच्छी लग रही है या फिर आपके पास अगर हैर की कुछ भी हो डेकुरेट करने के लिए तो आप उसे भी लगा सकते है मैंने फ् तब तक ले टेक केर और बाई बाई